आज मैं आपके साथ बहुत ही क्रिस्पी, क्रंची और बहुत ही करारे स्नैक्स की रेसिपी लाया हूँ। ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और ये मैंने रात के बचे हुए चावल से बनाए हैं। तो ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और ये बच्चों को भी बहुत ही पसंद आते हैं। तो बगैर टाइम वेस्ट के बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं हूं अदनान और आप देख रहे हैं Adnan ali food। तो जी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले एक, एक ग्राइंडर का जग लिया है, उसमें हम यहाँ पर डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज यहाँ पर मैंने काट ली है और चार से पाँच जवे मैंने लहसुन के यहाँ पर छील लिए हैं, ये हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से हम ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखें जी मैंने अच्छे से इनको ग्राइंड कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने तकरीबन एक कटोरी के करीब ये रात के चावल बच गए थे, तो ये हम इसमें शामिल करेंगे और इसके हम स्नैक्स बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार। ये हम इसमें शामिल करेंगे और इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसको जूसर के जग में पीस रहा हूँ क्योंकि ग्राइंडर जार जो है वो मेरे पास नहीं है, तो इसमें थोड़ा सा मैं पानी शामिल करूँगा। अगर आप ग्राइंडर जार में बना रहे हैं तो उसमें आप बिल्कुल पानी नहीं शामिल कीजिएगा। आपने इसका पेस्ट नहीं बनाना, कोशिश ये करनी है आपने कि इसमें कम से कम आप पानी यूज़ करें। तो यहाँ पर मैंने इसमें खोपरा शामिल कर दिया है दो टेबल स्पून। अगर आपके पास साबित खोपरा है तो आप इसको प्याज के साथ भी पीस के डाल सकते हैं। अगर आपको खोपरा नहीं पसंद तो आप खोपरा स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून नमक, या अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक आप शामिल कीजिएगा। अब हम इसको पीस लेते हैं और इसी के साथ ही हम इसमें चावल का आटा शामिल करेंगे। चावल का आटा अगर आपके पास नहीं है तो आप मेरी तरह चावलों को पीस के इसमें शामिल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आधा कप चावल लिए थे, उसको धो के अच्छे से कपड़े से खुश्क करके उसके बाद मैंने यहाँ पर इसको पीस लिया है। तो इसके साथ मैंने इसको मिक्स कर लिया है। यहाँ पर देखें जी मैंने अच्छे से इसको सारे चावलों को जो है वो पीस लिया है अच्छे तरीके से। कम से कम मैंने इसमें पानी शामिल किया है और यहाँ पर देखें जी बहुत ही ज़बरदस्त हमारा पिस चुका है। अच्छा, मैं आपको एक और तरीका बताता हूँ। अगर आपके पास ग्राइंडर जार भी नहीं है, जूसर मशीन भी नहीं है, तो आपने एक कप लेना है या कोई भी आप ऐसी चीज़ लें और इस तरह से आपने इसको मसलना है। इस तरीके से देखें जी, इस तरीके से भी आप मसलेंगे अच्छे तरीके से तो ये इस तरीके से भी हो जाएगा। तो अच्छे तरह से हम इसको और भी मसल रहे हैं ताकि ये बहुत ही हमारा स्मूथ सा पेस्ट बन जाए, सॉरी डो बन जाए। तो यहाँ पर देखें जी इसको अच्छे तरीके से हमने कर लिया है। अब डो आपका इतना ऐसा होना चाहिए, ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए ना ज़्यादा नरम होना चाहिए। अगर आपका डो ज़्यादा नरम है तो आप इसमें थोड़ा सा चावल का आटा और ऐड कर सकते हैं। अब हम इसको फ्लेवर देने के लिए यहाँ पर हम इसमें थोड़ी सी कलौंजी शामिल कर रहे हैं। आप इसमें सफ़ेद तिल भी शामिल कर सकते हैं।
और इसके साथ ही हम इसमें कुटी हुई लाल मिर्च भी शामिल करेंगे, ये भी हम इसमें एक टेबल स्पून शामिल कर देंगे। और यहाँ पर हम इसमें हरा धनिया इसमें शामिल कर रहे हैं कटा हुआ। अगर आपके पास कड़ी पत्ता है तो आप इसमें कड़ी पत्ता भी शामिल कर सकते हैं, हरा फिर आपने हरा धनिया इसमें शामिल नहीं करना। अब हम तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसी के साथ ही हम इसमें थोड़ा सा इसमें दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल शामिल करेंगे। इससे हमारे जो स्नैक्स बनेंगे वो बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी बनेंगे। तो ये हम इसमें शामिल करेंगे। अब हम इसको अच्छे तरीके से मसल मसल के आटे की तरह हम इसको अच्छे से मसलेंगे और इसको अच्छे से हम इसका डो तैयार करेंगे। तो देखें जी, इस तरह से मैंने इसका डो बना लिया है। अब हमने क्या करना है कि इसके हमने दो हिस्से करने हैं इस तरीके से। और यहाँ पर हमने एक बेलन लिया है और काउंटर पे हम थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और सॉरी चावल का आटा डस्ट करेंगे और थोड़ा सा हम इसके ऊपर भी आटा लगा लेंगे और इस तरीके से हम इसकी रोटी बनाएंगे। तो इस तरीके से आपने इसको बेल लेना है अच्छे तरीके से और इसकी रोटी बनानी है। अब कोई भी आप कुकी कटर ले या कोई भी आप बोतल का ढक्कन ले, उसे हम इसको शेप देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बोतल का ढक्कन लिया है उस और इसको हम इससे शेप देंगे। तो इस तरीके से आपने इसको शेप दे देना है, गोल गोल काट लेनी है और बकाया जो हमारा ये डो बच गया है हम इसको दोबारा से बेल लेते हैं। फ़िलहाल हम इसको साइड पे रखेंगे। अब आपने क्या करना है कि इस तरह से आपने एक उठाना है और ये जो हमारी फिंगर है इस तरीके से आपने इसको ज्वाइन कर लेना है। इससे आपने इसको शेप देना है। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही इजी तरीके से इसका शेप बन जाता है। या आपके पास अगर कोई विस्कर का पिछला हिस्सा जो होता है उस तरीके से भी आप इसको बना सकते हैं, कोई भी आप स्पून ले सकते हैं। तो आपने बस इसको शेप देना है किसी भी चीज़ से, बहुत ही ज़बरदस्त स्नैक्स को। तो देखें जी, बहुत ही ज़बरदस्त। अब हम क्या करेंगे कि हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऑयल को गर्म कर लिया है। अब हम इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। आपने पहले मीडियम टू लो फ्लेम करनी है, उसके बाद जब आपने स्नैक्स डाल लेने हैं तो उसके बाद आपने बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। हाई फ्लेम आपने नहीं करनी, बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको अच्छे तरीके से आप फ्राई करेंगे तो ये बहुत ही क्रंची और बहुत ही क्रिस्पी हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखें जी, बहुत ही प्यारा सा इनका कलर आ चुका है। हमने इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना और अब हम इनको निकाल लेते हैं इस तरीके से। देखें जी, बहुत ही मज़ेदार हमारे स्नैक्स बन के रेडी हो चुके हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त, इतने क्रंची, इतने क्रिस्पी लगेंगे कि आप ख़ुद हैरान हो जाएंगे कि इतने मज़ेदार ये स्नैक्स आपने बनाए हैं। बहुत ही मज़ेदार, तीन चार तो आप ऐसे ही फ्राई करते करते खा जाएंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इसको फ्लेवर देने के लिए यहाँ पर हम एक बॉल लेंगे और सारे स्नैक्स हम उसमें डाल लेंगे। और उसके बाद हम इसमें कोई भी आपके पास मसाला हो, जैसे मैक्रोनी मसाला होता है, मैगी मसाला या चाट मसाला, जो भी आपके पास पड़ा हो घर में, आप एक टेबल स्पून इसके ऊपर डालें।
और अच्छे तरीके से इसको मिक्स करें। तो यहाँ पर मेरे पास चाट मसाला था तो मैंने इसमें चाट मसाला शामिल किया है। इससे भी इसका टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। तो लीजिए, बहुत ही ज़बरदस्त हमारे चावल के स्नैक्स जो हैं वो बन के रेडी हो चुके हैं। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही करारे बनते हैं। मैं इसको आपकी आवाज़ चेक करवाता हूँ कि ये कितने क्रिस्पी बने हैं। देखें जी, बहुत ही ज़बरदस्त ये क्रिस्पी बनते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल Adnan ali food को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआ में मुझे याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।